नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Sahitya Jyoti. आज हम लोग सूरदास के पद नामक पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ की व्याख्या को देखा था। इस पाठ में जो सूरदास जी द्वारा रचित पद हैं उसकी व्याख्या को किया था। तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देख ले, मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो में दे दूंगी। तो चलिए आज की वीडियो को, आज की पढ़ाई को हम लोग शुरू करते हैं, जिसमें हम लोग इस पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इस पाठ्य पुस्तक में दिए गए कुछ प्रश्न हैं उन्हें करेंगे। साथ ही साथ जो आ, कुछ अंदरूनी प्रश्न हैं मैंने उन्हें भी आप लोगों की जानकारी के लिए यहाँ पर दिया है, तो हम उसे भी करेंगे क्योंकि वह भी प्रश्न बहुत ही आवश्यक होते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग बहुविकल्पी प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिया गया है जिसमें लिखा गया है कि सही विकल्प को चुनकर सही का चिन्ह लगाएं, यानी यहाँ पर एक प्रश्न है और उसके चार विकल्प दिए गए हैं। आपको जो विकल्प इसमें से सही है यानी कि जो उत्तर सही है उसे आपको टिक का निशान देना है, सही का निशान देना है। तो देखिए पहला प्रश्न है, सूरदास का जन्म कब हुआ था? तो देखिए इसमें पहला विकल्प जो है क, क नंबर है तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी, दूसरा चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी, तीसरा पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी और जो हमारा चौथा है यानी कि घ है वो है सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी। तो जब मैंने जीवन परिचय बताया था तो उसमें मैंने इसका उत्तर भी बताया था। इसका जो सही उत्तर है वह है चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी, यानी कि ख नंबर। ठीक है, आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। सूरदास के गुरु कौन थे? ठीक है, जो हमारा दूसरा प्रश्न है, सूरदास के गुरु कौन थे? विकल्प देखिए, पहला नरहरि दास, दूसरा रामानंद दास, तीसरा वल्लभाचार्य और चौथा शंकराचार्य। तो इसका सही उत्तर जो है वह है वल्लभाचार्य। सूरदास जी वल्लभाचार्य के शिष्य थे, यानी कि वल्लभाचार्य जी जो थे वो सूरदास के गुरु थे। आगे के कुछ प्रश्नों को देखते हैं। इसमें से देखिए ये तीसरा नंबर प्रश्न, इनमें से कौन सी रचना सूरदास की नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है पूछा है। इसमें से सूरसागर, साहित्य लहरी और सुर सारावली, ये तीनों ही रचनाएं जो है वो सूरदास जी की हैं। ठीक है, ये तीनों ही रचनाओं में हमें सूरदास जी द्वारा रचित पद देखने को मिलते हैं। तो जो इसका सही उत्तर है, यानी कि सूरदास की रचना जो नहीं है वह है बीजक। तो बीजक किसकी रचना है? कबीर की। याद रखिएगा, बीजक किसकी रचना है? कबीरदास की। ठीक है, और बाद बाकी ये तीनों जो है वो सूरदास की रचना है। ठीक है, चौथा प्रश्न देखिए, सूरदास जी की मृत्यु कहाँ हुई? ठीक है, तो इसका विकल्प देखते हैं हम लोग। क है सीही नामक ग्राम में, दूसरा रुनुक्ता ग्राम, पारसोली ग्राम और निही ग्राम। तो हमें बताना है कि सूरदास जी की मृत्यु कहाँ हुई थी। तो उसका जो सही उत्तर है वह है पारसोली ग्राम में। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ग नंबर प्रश्न है पारसोली ग्राम में। कई बार क्या होता है बच्चों कि परीक्षा में जो है ना कवि परिचय से भी प्रश्न आ जाते हैं। ठीक है, तो हमें कवि परिचय को जानना भी बहुत ही आवश्यक है, इसीलिए मैंने यहाँ पर कवि परिचय से कुछ बहुविकल्पी प्रश्न दिए हैं। ठीक है, अब आइए हम लोग पाठ से संबंधित कुछ प्रश्न देखते हैं। पांचवा नंबर, अनाथ होकर कबूतर, कबूतर यानी कि कवि, क्योंकि कवि स्वयं को ही कह रहा था, ठीक है, कहाँ बैठा है। इसका उत्तर देखते हैं हम लोग, पहले विकल्प देखते हैं फिर उत्तर जानने का प्रयास करते हैं। तो पहला विकल्प है पेड़ की डाल पर, दूसरा छत पर, तीसरा सड़क पर और चौथा नाव पर। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या है? तो आपको पढ़ा होगा तो आपको पता चला होगा कि अनाथ होकर कबूतर जो है वो पेड़ की डाल पर बैठा हुआ था। ठीक है, पेड़ की डाल पर बैठा हुआ था। तभी जो है नीचे से शिकारी यानी कि बहेलिया जो था वो निशाना साधे हुए था और ऊपर बाज पक्षी उसकी ओर आ, मतलब टोह लगाकर बैठा था। ठीक है, तो सही उत्तर क है। छह नंबर प्रश्न देखते हैं, सांप ने किसको डस लिया? इसका विकल्प देखिए, पहला क जो है वो कबूतर, ख कवि, ग बाज और घ बहेलिया। तो सांप ने किसको डस लिया था? घ बहेलिए को। ठीक है ना। सात नंबर प्रश्न देखते हैं, सुमिरत से कवि क्या संकेत मिलता है? ये जो शब्द है सुमिरत, ठीक है, ये जो हमारा शब्द है सुमिरत, इससे क्या संकेत मिलता है, यानी है कि हमें क्या पता चलता है? देखिए, सुमिरत का अर्थ होता है याद करना, हम्म, स्मरण करना या फिर नाम लेना। तो उस हिसाब से हम देखिए यहाँ पर अगर आप विकल्प देखेंगे तो पहला जो विकल्प है वो है दर्शन, दूसरा है ईश्वर का नाम लेना, तीसरा तीर्थ करना और चौथा पूजा करना। तो अगर हम इस हिसाब से देखें कि सुमिरत का अर्थ है स्मरण करना या नाम स्मरण करना, तो ख नंबर जो है ईश्वर का नाम लेना इसका सही उत्तर है। आइए आठ नंबर प्रश्न को देखते हैं।
देखिए आठवां नंबर प्रश्न है, सर्प को दूध पिलाने का त्योहार किस दिन मनाया जाता है? तो देखिए ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि इस त्योहार का नाम भी आप में से बहुत से लोग जानते ही होंगे कि सर्प को दूध पिलाना का जो त्योहार होता है उसका क्या नाम होता है, उसे हम कहते हैं नाग पंचमी का त्योहार। और वो किस दिन मनाया जाता है? नाग पंचमी के दिन। तो इसका जो सही उत्तर है वो है घ, यानी कि नाग पंचमी के दिन ये त्योहार जो है वो मनाया जाता है। नौ नंबर प्रश्न देखते हैं। नौ नंबर प्रश्न है, खल शब्द का क्या अर्थ है? ठीक है, तो खल शब्द का अर्थ होता है दुष्ट। दुष्ट व्यक्ति के लिए खल शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, दस नंबर प्रश्न देखते हैं, सूर्य के डूबते ही कमल की पंखुड़ियां क्या हो जाती हैं? ठीक है, तो इसका विकल्प देखिए, पहला है क फैल जाती हैं, दूसरा ख सिकुड़ जाती हैं, ग गिर जाती हैं और घ मुरझा जाती हैं। ये आप बच्चों जानते भी होंगे कुछ फूल ऐसे होते हैं जो सूर्य के डूबते ही उनकी पंखुड़ियां क्या होती हैं, सिकुड़ जाती हैं। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर है वो है ख नंबर। ठीक है, सूर्य के डूबते ही कमल की पंखुड़ियां जो होती हैं वो सिकुड़ जाती हैं। ठीक, आइए यहाँ पर हमारा जो है इस पाठ से संबंधित बहुविकल्पी जो प्रश्न है वो समाप्त हुआ। अब हम आगे लघुत्तरीय प्रश्न देखते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं पहले बता दूं कुछ प्रश्न जो हैं वो पाठ के भीतर से दिए गए हैं, तो आप उन्हें भी ध्यान अवश्य रखें। ठीक है, तो पहला प्रश्न जो है कि सूरदास का जन्म कहाँ हुआ? उत्तर देखिए, सूरदास का जन्म मथुरा के निकट, ठीक है, सीही नामक ग्राम में हुआ है। यानी कि उनके गांव का नाम क्या है? सीही। जिस ग्राम में उनका जन्म हुआ है सीही है। लेकिन उस वक्त कुछ उतने अधिक प्रमाण नहीं मिलते थे, इसीलिए कुछ विद्वान ऐसा भी मानते हैं कि उनका जन्म जो है वो रुनुक्ता नामक ग्राम में हुआ है। ठीक है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। यदि आपसे पहले कोई पूछता है कि बताइए कि सूरदास का जन्म कहाँ हुआ है, तो आप बताएंगे मथुरा के निकट सीही नामक ग्राम में सूरदास जी का जन्म हुआ है। फिर उसके साथ जोड़कर बोलिएगा कि लेकिन कुछ विद्वान ऐसा मानते हैं कि उनका जन्म रुनुक्ता नामक ग्राम में भी हुआ है। ठीक है, तो ये आपको दोनों बातें बतानी होगी। क्यों? क्योंकि कोई ऐसा बर्थ सर्टिफिकेट बोलकर नहीं है, जैसे हम लोगों का होता है ना बर्थ सर्टिफिकेट, वैसा सूरदास जी का नहीं है। उनकी रचनाओं के माध्यम से ही हमें पता चला है, इसीलिए विद्वानों में मतभेद है। ठीक, अब देखते हैं दूसरा प्रश्न हम लोग।
तो दूसरा प्रश्न देखिए, सूरदास की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? ठीक है, प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं? तो ये आपको पहले ही पता चल चुका है, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। सुरसागर, सुरसारावली और साहित्य लहरी, ये जो तीन रचनाएं हैं ये सूरदास जी की प्रमुख रचनाएं हैं। हमेशा याद रखिएगा, इसे याद रखने के लिए आप ये भी याद रख सकते हैं कि आगे में सूर शब्द जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो आगे देखते हैं हम लोग तीसरा नंबर प्रश्न, सूरदास जी की, तीसरा नंबर जो हमारा प्रश्न है, सूरदास जी की रचनाएं किस भाषा में लिखी गई हैं? ये मैंने आप लोग को बताया है कि सूरदास जी की रचनाएं जो है वो ब्रज भाषा में ही लिखी गई हैं। सूरदास जी की कविताएं जो है वो हमें ब्रज भाषा में देखने को मिलती हैं, उनकी जो पदे हैं वो हमें ब्रज भाषा में देखने को, ये आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसके बाद चौथा नंबर प्रश्न, कवि किससे प्रार्थना करता है? उत्तर, कवि ईश्वर से प्रार्थना करता है। जो हमारा पहला पद है हौ अनाथ, है ना, जो हमारा पहला पद है जिसमें कबूतर के माध्यम से कवि प्रार्थना करते हैं कि मैं बेसहारा हूँ, तो उसमें किससे प्रार्थना कर रहे हैं? ईश्वर से ही। ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद हमारा जो तीसरा प्रश्न है, यहाँ पर बान शब्द होगा, बान कौन साधता है? उत्तर, बान बहेलिया। ठीक है, बहेलिया साधता है। और छह नंबर प्रश्न जो है हमारा, सिक्स नंबर, बान किसको लगता है? तो आपको पता ही है, बान जो है वो जाकर सीधा बाज को लग जाता है, क्योंकि सांप जो है वो बहेलिए को डस लेता है और उसके फलस्वरूप वो बान जाकर सीधा बाज पक्षी को लग जाता है। ठीक है, सात नंबर प्रश्न देखते हैं, मन को किसका साथ छोड़ने के लिए कहा गया है? ये हमारा दूसरे वाले पद से ये प्रश्न है और इसका उत्तर है कि मन को दुष्ट और पापियों का साथ छोड़ने के लिए कहा गया है। ठीक, आठ नंबर प्रश्न, पय पान कराने पर भी कौन विष त्याग नहीं करता? ये भी हमारा दूसरा जो पद है उससे ही संबंधित प्रश्न है। तो देखिए, सांप को यदि आप जो सांप है यानी कि जो दुष्ट व्यक्ति होता है उसको आप पय यानी कि अमृत का भी पान करा दीजिए, दूध का भी पान करा दीजिए, तो भी वो क्या है, विष का त्याग नहीं करता है। ठीक, नौ नंबर प्रश्न देखते हैं, गंगा नहाने की बात किससे किसके लिए कही गई है? ठीक है, गंगा नहाने की बात किसके लिए कही गई है? तो अगर आपको याद हो तो गंगा नहाने की बात श्वान, श्वान यानी कुत्ते के लिए कही गई है। ठीक।
दस नंबर प्रश्न देखते हैं कि पतित का हृदय कैसा होता है? ठीक है, पतित यानी पापी, जो पापी व्यक्ति होता है उसका हृदय कैसा होता है? पापी व्यक्ति का हृदय यानी पतित का हृदय कठोर पत्थर के समान, वज्र के समान होता है। ठीक, ग्यारह नंबर प्रश्न, पद्म के आसन पर कौन बैठे हैं? पद्मासन जिसे हम कहते हैं, तो पद्मासन पर कौन बैठे थे? पद्मासन पर ब्रह्मा बैठते हैं। बारह नंबर, सूरदास ने प्रगन्नपति किसे कहा है? तो ये आपको शब्दार्थ में ही पता चल जाएगा कि सूरदास ने शेषनाग को प्रगन्नपति कहा था, है ना। हमने जो पद पढ़ा है आखिरी वाला, उस आखिरी वाले पद की बिल्कुल आखिरी की पंक्ति में हमें ये शब्द प्रगन्नपति देखने को मिलता है। ये किसके लिए संबोधित किया गया है? सूरदास के लिए। ठीक है, अब हम लोग इस पाठ से संबंधित कुछ जो बोधमूलक प्रश्न है उसे देखेंगे। पहला प्रश्न, सूरदास ने भक्ति के मार्ग में कौन सी बाधाएं पाई हैं और उनसे मुक्ति का क्या तरीका बताया है? ठीक, देखते हैं। तो देखिए, सूरदास के अनुसार काम, क्रोध, मद, लोभ और मोह जैसे भौतिक माया जाल भक्ति भजन में बाधा उत्पन्न करते, यानी कि सूरदास जी जो है वो काम, क्रोध, मद, लोभ, मोह को ही भक्ति के मार्ग में बाधा बताते हैं। और उनसे मुक्ति का क्या तरीका बतलाया है? देखिए, ईश्वर से विमुख रहने वाले दुष्ट और पापी लोगों की संगति से ही उपरोक्त माया जाल में फंसकर भक्त दुख भोगता है। अतः ऐसे लोगों की संगति को छोड़कर ही भक्तों को बाधाओं से मुक्ति मिल सकती। ठीक है, तो ये हमारा जो दो प्रश्न है, पहला ये कि सूरदास ने भक्ति के मार्ग में कौन-कौन सी बाधाएं बताई हैं वह, और दूसरा क्या है कि आप उनसे किस तरह मुक्ति पा सकते हैं। तो उसका ये दो प्रश्नों का दो उत्तर। ठीक है, आइए अब हम दूसरे प्रश्न को देखते हैं। अब के, ठीक है, अब के यहाँ पर मैं की जगह के होगा, अब के राख ही ले हूं भगवान का अर्थ स्पष्ट करें। तो देखिए, मैं हमेशा कहती हूँ ना कि पदों को पढ़ना क्यों जरूरी है, पंक्ति, प्रत्येक पंक्ति को समझना क्यों जरूरी है, क्योंकि इन्हीं पंक्तियों को दे दिया जाएगा उठाकर और इसी तरह कहा जाएगा कि अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो आपको प्रत्येक पंक्ति का अर्थ समझना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। ठीक है, और इसीलिए आपको हमारी जो पहली वाली वीडियो है उसको भी देखना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि उसमें हर पंक्ति की आपको व्याख्या बतलाई गई है। ठीक है, तो देखिए, कबूतर के माध्यम से कवि ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, जीवन को भौतिक माया जाल और योग मार्ग के कठिन साधना से हमारी रक्षा करें।
और फिर क्या बताते हैं, कबूतर के माध्यम से बताने का प्रयास करते हैं कि कबूतर पेड़ के डाल पर बैठा है और नीचे से बहेलिया उसका शिकार करने के लिए बाण साधे हैं। वह ऊपर उड़ना चाहता है, लेकिन ऊपर बाज भी कबूतर का शिकार करने की ताक में, दोनों तरफ से उसका प्राण अटका हुआ है। अतः वह ईश्वर से अपने प्राणों की रक्षा के लिए प्रार्थना करता है। यही इस पंक्ति में कहा गया है कि अब के राख ले हूं भगवान, मतलब इस बार जो है मेरी रक्षा करो। तो वो किस प्रसंग में बतलाया गया है, किस संदर्भ में बतलाया गया है, किस तरीके से जो कबूतर है वो पेड़ की डाल पर बैठा हुआ है। ठीक है, आइए अब हम तीसरे प्रश्न को देखते हैं। सूरदास ने मन को क्या समझाया है? ठीक है, जो हमारा तीसरा प्रश्न है, सूरदास ने मन को क्या समझाया है? उत्तर, सूरदास ने मन को दुष्ट और पापी लोगों की संगति छोड़ने के लिए कहा है। ऐसे लोगों की संगति से अज्ञानता उत्पन्न होती है, जिससे काम, क्रोध, मद, लोभ और मोह लोभ के माया जाल में फंसकर हमारा मन जो है इन माया जालों में फंस जाता है, जिससे ईश्वर की भक्ति में विघ्न पड़ता है। ठीक है, रुकावट आती है। देखिए बच्चों, ये बोधमूलक प्रश्न है, ठीक है, इसीलिए आपको इसको दो तीन लाइन में बताना होगा, तीन लाइन चार लाइन, इस तरह आपको इसका उत्तर बताना पड़ेगा। आप केवल एक या दो पंक्ति में लिखकर नहीं छोड़ सकते हैं। ठीक, आगे के प्रश्न को देखते हैं, चार नंबर। फिर ये पंक्ति आ गई है, देखिए, देख शयन गति त्रिभुवन कपे ईस बिरंची भरमावे। ठीक है, का आशय स्पष्ट करें। उत्तर देखिए, माता यशोदा श्री कृष्ण को सुलाती हैं। कृष्ण विष्णु के अवतार हैं और विष्णु संसार के पालनहार हैं। अतः कृष्ण को सोते देखकर तीनों लोक कांप जाता है और शिव और ब्रह्मा भी भ्रम में पड़ जाते हैं। वास्तव में उनके सो जाने से संसार की गति ही रुक जाएगी। इसी वजह से सभी सशंकित यानी सभी संदेह में पड़ गए हैं कि ये क्या हो रहा है, भगवान सो क्यों रहे हैं। ठीक है, परंतु वास्तव में तो वो भगवान की लीला थी। पांचवें नंबर प्रश्न को देखते हैं। सूरदास खलकारी कामरी चढ़े न दूजो रंग, ये पंक्ति है और आपको इस पंक्ति का क्या करना है, आशय यानी कि व्याख्या करनी है। ठीक है, भाव स्पष्ट करना है। सूरदास कहते हैं कि खल यानी कि दुष्ट लोगों का चरित्र काले कंबल की तरह होता है, जिस पर प्रेम, श्रद्धा, भक्ति का कोई दूसरा रंग चढ़ाया नहीं जा सकता। जिस तरह काले रंग के कंबल पर कोई अन्य रंग नहीं चढ़ाया जा सकता, उसी तरह दुष्ट लोगों का हृदय भी, हृदय परिवर्तन भी संभव नहीं है, उनके हृदय को भी बदला नहीं जा सकता। तो इस पंक्ति के माध्यम से कवि ने यही बात बतलाई है। ठीक, यहाँ पर हमारा बोधमूलक भी समाप्त हो रहा है। अब हम लोग इस पाठ पे आधारित जो भाषा बोध है यानी कि जो व्याकरण है उसे देखेंगे। तो देखिए पहला वाला क्या कह रहा है कि निम्नलिखित ब्रज भाषा के शब्दों को खड़ी बोली हिंदी, ठीक है, खड़ी बोली हिंदी के रूप में लिखें। तो यहाँ पर ब्रजभाषा के ये जो सारे हैं वो ब्रजभाषा के शब्द हैं और आपको इसका खड़ी बोली का जो रूप है वह बतलाना है। तो पहला शब्द देखिए डरिया। डरिया का क्या है? डाल। ठीक है, ये खड़ी बोली का शब्द है, ब्रजभाषा का शब्द है डरिया, और जब वो खड़ी बोली में आता है तो बन गया डाल। ठीक, दूसरे शब्दों को देखते हैं। देखिए सुमिरत, सुमिरत शब्द ब्रजभाषा का है और इसका जो है वो है स्मरण करना। इसी तरीके से विमुखन, विमुखन का दुष्ट। तजत का अर्थ होता है त्यागना, यानी कि तजत जो शब्द है ब्रजभाषा का शब्द है, जब ये खड़ी बोली में आएगा तो त्यागना हो जाएगा। नहवाहो, नहवाहो का नहलाना। इसी तरीके से रीतो शब्द का अर्थ है खाली करना। ठीक, अब देखिए हम लोग दूसरा देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों के तत्सम रूप लिखो। ठीक है, तो अगर आपने तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज शब्द पढ़ा होगा तो आपको ये थोड़ा समझ में आ जाएगा, और यदि नहीं पढ़ा है तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा बताते हुए चलती हूँ, परंतु जब हम व्याकरण की कक्षा शुरू करेंगे तो उसमें हम सारे इन चीज़ों को समझते हुए चलेंगे। ठीक है, तो देखिए वह शब्द जो अभी खड़ी बोली में है उसका जो संस्कृत स्वरूप है, यानी संस्कृत में वह जिस तरह इस्तेमाल होते हैं हमें वह देना है। जैसे ऊपर का क्या होगा, उपर्युक्त, कपूर का कपूर, इस तरह लिखेंगे हम लोग, इसके तत्सम स्वरूप में इस तरह लिखेंगे। इसी तरीके से श्वान का इस तरीके से श्वान, आलस का आलस्य, फन का फण। ठीक है, तो ये इसका तत्सम स्वरूप है। जब हम व्याकरण की कक्षा करेंगे तो उसमें हम पूरी तरीके से पढ़ेंगे कि तत्सम किसको कहते हैं, तद्भव किसको कहते हैं, देशज शब्द कौन से हैं, विदेशज शब्द कौन से हैं, ये क्या होते हैं। ठीक है, ये हम जानने का प्रयास करेंगे। अभी यहाँ पर पाठ पे आधारित होने के कारण मैंने संक्षिप्त तौर पर थोड़ा सा आप लोगों को बतला दिया है। ठीक है, इसी के साथ ये जो हमारा पहला पाठ है सूरदास के पद, वह पूर्ण रूप से समाप्त हो रहा है। आशा है आपको यह समझ में आया होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, इसी के साथ धन्यवाद।